नमस्कार मेरा नाम हैवडाश और आपको देखना शोग कर चुक हैं स्पोर्स चौक जोस बटलर राजस्थान रोयल्स के स्टार ओपनर बल्लेवाज और इंग्लेंड के भी बल्लेवाज हैं खर बटलर आईपियल 2022 में वो कारणामा कर रहे हैं जो राजस्थान रोयल्स का बनाने वाले राजस्थानी बल्लेवाज बन चुके हैं 566 अब तक ठोग चुके हैं और वह भी नौ मुकाबलों में जिसमें तीन श्रतक भी उनके नाम है और दो पचासा जो है उन्होंने लगाया है मुंबे इंडियंस के खिलाब मुकाबला हुआ तो यहां भी नहीं चु टाई करते हैं और आज भी वही हुआ बावन गेंदों में सरसट रन की पारी जो है जो इस बटलर खेल कर आउट हुए और इस सरसट रन की पारी के दोरान बटलर ने चार छक्ये लगाता लगाए बिलकुल 46 गेंद में 43 रन बनाकर खेल रहते जो बटलर लेकिन इसके बाद आई गेंद बाजी करने के के लिए रिंतिक शौकिन आफ़ि-श्पिनर है मुम्बेंडेस के खिल रहा है और अच्छे गेंद बाज के तोर पर यह इब भी रहा है और अच्छे गेंद बाजी की थी लेकिन जब तक जो इस बटलर से उन्हें मार नहीं पड़ी बताते हैं प पहली गेंठ चखका दूसरी गेंठ चखका और चौती गेंठ पर भी चखका भाइशाब कमेंटेटर सब को लगने लगा कि अब तो भाई लगता है दो और चखके लगेंगे तो चखके लग जाएंगे और में रिकॉर्ड बन जागा इतिहास रच देंगे जोस पटलर लेकिन बड़ी चलाकी की रितिक शौकी ने राउंड दे विकेट से गेंद भाजी करने लगे पांच भी गेंद पर कोई रण नहीं बना और आखरी गेंद पर जो है जोस पटलर का विकेट गिर गया शह गेंदों का इस ओवर में सामना किया और टोटल बावन गेंदों में सरसट रण की पारी खेल कर जोस पटलर आउट हुए एक रिकॉर्ड हम आपको बताते हैं मुंबई इंडियंस के खिलाब सिर्फ दूसरे ऐसे खिलाडी बने हैं जिन्होंने एक ही ओवर में चार चक्के मुंबई क इसने चार लगातार चक्के लगाएं वैसे इस सीजन जो है डेवर्ड प्रेविस मुंबई इंडियंस के बलेबाद से उन्होंने राहुल चाहर को एक ओवर में चार चक्के लगाए थे तो चलिए इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है आप अगर आपको यह हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मन भूलिएगा बिल्कुल भी मन भूलिएगा धन्यवाद